हम इस तरह से रम्दान स्पेशल स्टार्टर रेस्पी बनाते हैं जो खाने में बहुत ही यमी और टेस्टी लगता है चलिए तो फिर हम इस तरह से समोसा लाली पॉप बनाना स्टार्ट करते हैं असलाम वलेकुम माई यूट्यूब फामली कैसे हैं आप सव मीड होगे आप सप्टीं के माइ बिल्कुल टीका आप सब्सक्रामी चानल पर स्वागते साधिकान ओ रहें के चनल में आज की रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करूंगे रम्दान स्पेशल स्टार्टर रेसिपी हम बनाएंगे आज समुषा लाली पॉप जिसके लिए मैंने यह नहीं यह पर इक कप ने यहां पर देख सतने मैन यहां और मैंने यहां पर हाफ टेवर स्पून के करी मैं अजवाई लिया है नमख सारन सा डालेंगे आब हम यहां पे दो चमज के करीब डाल देंगे आप देख सकते हैं यहां पर मैंने पूरा पानी एक साथ नहीं डालेंगे थोड़ा थोड़ा करके इस तरह से हम गुंदेंगे आटे को मैं देखे आटे को आप देख सकते हैं मैंने यहां पर इसे गुंद लिया है अब हम इसे पांसे दस मिनट इस तरह से और गुंदेंगे अब हम इसे पांसे दस मिनट के लिए अब हम इसे रेश्ट पर रख देंगे ताकि यह अच्छी तरह से हो जाए अब देख सकते हैं, यहां पर मैंने तीन से चार पिस उबले हुए आलू लिये थे, मैंने पहले से इसको बॉइल करके रख दिया था, अब देख सकते हैं, मैंने यह तीन से चार पिस बॉइल के हुए आलू, आलू को मैंने बॉइल करके रख दिया था, अब हम इसे मैच कर ल यहां पर मैंने वन टेबल स्पून रिफाइन वन गरम होनी के लिए रग दिया अब हम यहां पर पच्पोडन डालेंगे पच्पोडन से ना एक अच्छा सा टेस्ट आ जाता है अब देख सकते हैं पच्पोडन चिटिक चुका है अब हम इसमें कटेवे काजू डाल देंगे यहां पर मैंने 10-12 पेस काजू लिये थे मैंने इसको बारिक कट कर दिया है अब हम यहां पर हरी मिल जा लेंगे 3-4 पेस कटी हुई बारिक पर, यहां पर मैंने अब हरा है, अब हम यह सारे मचाले को यहां पर ढटेंगे लूनें यहिरी यहां पर यहां पर हरा यहां पर दालेंगे हम इसे लो फ्लेम पे ही अच्छी तरह से बुनना है, ताकि मसाला का कच्छापन निकल जाए, यहाँ पे नमक डालेंगे, स्वाध अनुसार, चूकि मैंने पहले भी नमक का यूच किया हुआ है, तो हम इसमें थोड़ा कमी डालेंगे, जादा मी डालेंगे, अब हम यहाँ द हम इसे बहुत ही तरह से मिक्स कर दिया है , अब हम गयस की फ्लेम को अफ कर देंगे अच्छी तरह से में परकूफि निक्स को असब सकते हैं, तो रची तरह से लाग आप दूटी लग रहना है देखने में यह चलिए तो फिर हम इसकी लो ही बना लेते हो। अब देख सकते हैं, यह जो लोई है ना आति की, इसको हम दो भागों में हम इसे डिवाइट कर देंगे ठर्ण्ट आप देख सकते हैं, मैंने यह यहां पर थोड़ा सा आति का डो लगा लिया है, मैदा अब हम इस तरह से इसे इसका चकला बना लेगे क्यूंत्य nots control ruling अब हम इस तरह से बड़ी सी चपाथी बेल कर देखे है अतीक रहा रोटी की तर्फ मैने से गॉल गॉल पूरिये की तरह मैंने इसे कट कर लिया है इसी तरह से हम बाकी भी काट करके बे, चपाटी बना करके काट करके रख लेंगे friends आप देख सकते हैं मैंने आप एक ब्रश में पानी लगा लिया है अब हम इसको इस तरह से पानी को फैला देंगे यह देखिए अब हम इस तरह से थोड़ा थोड़ा यहाँ पर डो रग देंगे हालू का मेट मैंने इसको पान से दस मिनट के लिए मैंने इसे पानी में बिंगो दिया था इस्टिक को ताकि यह बहुत ही अच्छी तरह से हो जाए अच्छी तरह से इस तरह से हम इसे लगा देंगे अब हम इसको इस तरह से इसको इस तरह से हम इसे चुन देंगे और हम इसे अच्छी तरह से यहां पर इस तरह से चुपका देंगे इसे यह देखिए यह कितनी अच्छी तरह से हो गया है बाकी भी हम इसी तरह से बनाते हैं इस तरह से हम इसे मैंने यहाँ पर इसे चिपका दिया बाकी भी हम इसी तरह से बना लेंगे लाली पॉप चैसे मैंने समुझा लाली पॉप बना करके रेडी कर लिया है देखिए कितनी अच्छी तरह से बना है चलिए फिर हम इसे फ्राइ कर लेते हैं तो रिफाइन और गरम होनी से लिए रख दिया है तो रिफाइन और अच्छी तरह से गरम हो गया है अब हम इसे फ्राइ कर देते हैं तो इतना अच्छा होगा है इसी तरह हम सारे लाली पॉप समसे को फ्राइ कर लेंगे अब इसी तर इसी तरह से हम सारी समस्य को फ्राई कर लेंगे और बिल्कुल अलेट परलेट के हम इसे फ्राई करेंगे ताकि कहीं से भी कच्छा ना रहे जाए यह अंदर से इस तरह से हम इसे फ्राई कर लेंगे अब हम इसे प्लेट में निका लेंगे क्योंकि यह बहुत ही अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है यह इसकी प्लेम को आप कर देंगे यकीन मानिए अगर आपने इस तरह से समुसा लाली पुप श्टाटर बनाये न आपके फावली मेंबर्स आपको यही बनाने के लिए हर रोज भोलेंगे यह समुसा लाली पुप श्टाटर की रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लेस लाइक शेर और सब्सक्राइब लाजमी करिएगा फ्रेंट्स देखिए कलर कितना अच्छा है होगा है मैं आपको इसको एक खुद तोड की दिखाती हो यह देखिए बिल्कुल बजार जैसे ही खुश्बू आ रही है इसकी अगर आपको यह रेसिपी अच्छी लगी हो प्लिस लाइक चैनल सब्सक्राइब लाजमी करें आप फैमिली फ्रेंट्स को भी आप शेर कर सकते हैं अपने वाट्सप इन इस्ट्राम फेस्बुक कहीं पर भी मिलते क अलिक नहीं रेसिपी आप बेवे फ्रेंट्स लाफिए